गाड़ियों के कम बिकने के पीछे कई सारे रीजंस होते हैं। एक तो सबसे बड़ा रीजन है कंपटीशन, दूसरा है हाई प्राइसेस और तीसरा है अगर उन गाड़ियों में कोई बड़े अपडेट मिलने वाले हैं तो सेल्स डाउन हो जाती है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे 15 लीस्ट सेलिंग कार्स के बारे में जो DECEMBER 2023 में पूरे भारत में सबसे कम बिकी हैं। कौन सी है वो गाड़ियां, क्या है उनकी लेटेस्ट एक्स शोरूम प्राइस, आइए देखते हैं। 15 पोजीशन पर सिट्रोएन की C3। Citroen C3 के 309 यूनिट्स बिके हैं। 5 सीटर गाड़ी है, छह लाख सोलह हजार रुपए से प्राइस शुरू होती है और टॉप वेरिएंट के लिए इसकी प्राइस नौ लाख आठ हजार रुपए तक जाती है। 14 पोजीशन पर फॉक्सवैगन टीगुआन, ये एक प्रीमियम एसयूवी है। 275 यूनिट बिके हैं DECEMBER में। एक ही वेरिएंट इसका मार्केट में आता है। पैंतीस लाख सत्रह हजार रुपए इसकी एक्स शोरूम प्राइस है। 13 पोजीशन पर Maruti Suzuki सेलेरियो, दो सौ सैंतालीस यूनिट बिके हैं सेलेरियो के। ये एक हैचबैक है। किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि कभी लीस्ट सेलिंग कार की लिस्ट में भी Maruti Suzuki की कोई कार होगी और आज दो कार्स हैं। सेलेरियो की प्राइस पांच लाख सैंतीस हजार रुपए से शुरू होती है और सात लाख पंद्रह हजार रुपए तक जाती है। बजट में एक अच्छी चॉइस है, लेकिन 5 से 10 लाख रुपए के बजट में काफी तगड़ा कंपटीशन अब हो गया है। 12 पोजीशन पर जीप कंपास, 246 यूनिट बिके हैं इसके DECEMBER में। जीप कंपास प्रीमियम एसयूवी है, 5 सीटर वर्जन में आती है, केवल डीजल इंजन ऑप्शन ही इसका मिलता है। बीस लाख उनचास हजार रुपए से प्राइस शुरू होती है और बत्तीस लाख सात हजार रुपए तक जाती है। 11 पोजीशन पर स्कोडा की कोडियक, 225 यूनिट बिके हैं स्कोडा कोडियक के। ये भी एक प्रीमियम एसयूवी है, केवल पेट्रोल वेरिएंट में और केवल ऑटोमेटिक डीसीटी ट्रांसमिशन में आती है। अड़तीस लाख पचास हजार रुपए से प्राइस शुरू होती है और चालीस लाख चार हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद ह्यूंडे की टूसॉन टेंथ पोजीशन पर 209 यूनिट्स के साथ में, ये भी एक 5 सीटर प्रीमियम एसयूवी है ह्यूंडे की तरफ से। उनतीस लाख दो हजार रुपए तक इसकी प्राइस शुरू होती है और पैंतीस लाख चौरानवे हजार रुपए तक जाती है। ये पेट्रोल और डीजल दोनों में ही मिल जाती है, लेकिन केवल ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। नाइन्थ पोजीशन पर जीप मेरिडियन, 190 यूनिट बिके हैं इसके DECEMBER 2023 में। ये एक 7 सीटर प्रीमियम एसयूवी है जीप की तरफ से। तैंतीस लाख चालीस हजार रुपए से प्राइस शुरू होती है, उनतालीस लाख छियालीस हजार रुपए तक जाती है। इसमें आपको केवल डीजल वेरिएंट मिलता है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। इसके बाद एमजी की ग्लॉस्टर, एमजी ग्लॉस्टर के 140 यूनिट्स बिके हैं DECEMBER 2023 में। एक प्रीमियम 7 सीटर एसयूवी है, फॉर्च्यूनर को राइवल करती है मार्केट में। अड़तीस लाख अस्सी हजार रुपए तक इसकी प्राइस शुरू होती है और टॉप वेरिएंट के लिए तैंतालीस लाख सतासी हजार रुपए तक जाती है। ये केवल डीजल वेरिएंट में आती है, केवल ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर ट्रांसमिशन में। इसके बाद ह्यूंडे की आयोनिक 5 81 यूनिट बिके हैं DECEMBER में। एक इलेक्ट्रिक एसयूवी है, 631 किलोमीटर की रेंज मिल जाती है एक बार फुल चार्ज करने के बाद और यहाँ पर इसकी प्राइस है छियालीस लाख पाँच हजार रुपए। इसके बाद महिंद्रा की मराजो 6 पोजीशन पर 62 यूनिट्स बिके हैं DECEMBER 2023 में। ये केवल डीजल वेरिएंट में आती है, केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में। अभी इसमें कोई अपडेट मिलने की अनाउंसमेंट नहीं है, लेकिन जैसे जैसे सेल्स डाउन हो रही है हो सकता है कोई बड़ी अपडेट मिले इसमें और एमयूवी सेगमेंट में महिंद्रा सही से एंट्री करे। चौदह लाख बारह हज़ार रुपये प्राइस शुरू होती है, सोलह लाख अड़तालीस हज़ार रुपये तक जाती है। इसके बाद Maruti Suzuki S-Presso fifth position पर 60 यूनिट्स के साथ में। फाइव सीटर गाड़ी है, चार लाख सत्ताईस हज़ार रुपये प्राइस शुरू होती है और छह लाख बारह हज़ार रुपये तक जाती है। लेकिन अभी सेल्स इसकी थोड़ी डाउन हुई है, उम्मीद की जा रही है कि इसमें कोई बड़े अपडेट मिलने वाले हैं। फोर्थ पोजीशन पर ह्यूंडे की कोना 19 यूनिट्स बिके हैं DECEMBER 2023 में। ये भी एक फुल इलेक्ट्रिक एसयूवी है, साढ़े चार सौ से ज़्यादा किलोमीटर की रेंज इसमें मिल जाती है। तेईस लाख चौरासी हज़ार रुपये तक प्राइस शुरू होती है, चौबीस लाख तीन हज़ार रुपये तक जाती है। थर्ड पोजीशन पर किया सोनेट टेन यूनिट्स बिके है, नया वर्जन की अनाउंसमेंट कर दी गई है, फेसलिफ्ट वर्जन इसी महीने लॉन्च कर दिया जाएगा, DECEMBER में अनवील कर दिया गया था उसको। और यहाँ पर जो करंट वर्जन अभी बिक रहा है सात लाख उनासी हज़ार रुपये तो उसकी प्राइस शुरू होती है और चौदह लाख नवासी हज़ार रुपये तक जाती है। ये नॉर्मली सात से आठ हज़ार यूनिट्स किया सोनेट के नॉर्मली बिक जाते हैं और यहाँ पर इसको सब फोर मीटर एसयूवी सेगमेंट में काफ़ी पसंद किया जाता है। सेकंड पोजीशन पर किया ईवी सिक्स, छह यूनिट्स बिके हैं इसके DECEMBER 2023 में। इसकी रोड प्रेजेंस काफ़ी शानदार है, दूर से ही काफ़ी लग्जूरियस गाड़ी फील होती है और यहाँ पर आपको इसमें नेक्स्ट लेवल फीचर्स मिल जाते हैं। साठ लाख पचानवे हज़ार रुपये तक प्राइस शुरू होती है, पैंसठ लाख पचानवे हज़ार रुपये तक जाती है। 700 किलोमीटर से ज़्यादा की रेंज मिल जाती है इस इलेक्ट्रिक एसयूवी में एक बार फुल चार्ज करने के बाद। नंबर वन पोजीशन पर सिट्रोएन की सी फाइव एयर क्रॉस एक प्रीमियम एसयूवी है सिट्रोएन की तरफ से। काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। केवल डीजल वेरिएंट में आती है, केवल ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में, एक ही वेरिएंट मार्केट में अवेलेबल है टू लीटर डीजल इंजन के साथ में। सैंतीस लाख सड़सठ हज़ार रुपये इस वेरिएंट की प्राइस है जो भी मार्केट में अवेलेबल है।